राकिबा, अरे, चले, चाय पी दीजिए, आपकी पसंद बाली चाहे है आपको पता है ना, आप इस तरहां उदास होकर, रोकर, अपना बादा तोड़ा है, किसा बादा? भूल गए? करन से क्या हुआ वादा, क्या कहा था उसने? अगर आप उसे याद करके रोगे, तो उसे अच्छा दी लगेगा, याद करो मुझे देखे, सब लोग प्रॉमिस कीजे, मुझे जब भी याद करेंगे तो चहरे पर हंसी होनी चाहिए, और अगर आप लोगों ने रोक के मुझे याद करना तो फिर मुझे याद ही मत करना, लेकिन अगर याद करना है, तो सिर्फ हंसी के साथ, देखा, आ गई ना मुस जयसे करन मेरे लिए चाहिए आता था, बेल्कुल ऐसे और चुट मेरे लिए चाहिए आता कि माण आपको बता आपको आपको आईसा क्यूं लगता है? क्यूंकि आप जितना प्यार करन से करते हो ना उतना प्यार किसी ने किसी से भी शायत ही किया होगा जब इतना प्यार दिल में होता है तो उस इंसान को आखे हर जगा ढूंदती है हर इंसान में आप करन को ढूंदने की कोशिश करते हो लेकिन आपको पता है कि करन कहा है, कहा है, आपके दिल में है, आपकी आखों में है, जब आप करन को याद करते हो, तो करन आपकी मुस्कुराहत में है, करन आपकी साथ है, और जब तक हम जिन्दा हैं, वो हमारे साथ ही रहेगा, इसलिए किसी भी इंसान में करन को मठ इस्पेशली अर्जुन में, अर्जुन में करण जैसा कुछ भी नहीं है, वो एक बुरा इंसान है, बहुत ही ज्यादा बुरी इंटेंशन रखता है हमारे लिए, राकिमा, अगर वो हमारे साथ बिजनस राइवेलरी कर रहा होता ना, और अपना काम अच्छा दिखा कर हमें नीचा दिखा रहा होता, तो हम फिर भी समझते हैं, लेकिन वो हमारे साथ परसनल राइवेलरी कर रहा है, वो किसी भी हद तक खुद गिरकर हमें बेज़द करना चाहता है, वो एक बहुत ही बुरा इंसान है, आपके दिमार्ग में जो अर्जुन बैठा हुआ है, वो वो जो शुरू-शुरू में हमारे घर आया था, और एक बहुत ही अच्छा इंसान बनकर सबको दिखा रहा था, लेकिन वो दिखावा था, एक मुखोटा था, जो हम हट गया है, और उसका असली चहरा हमने देख लिया है, तो आप प्लीज, ऐसा मत सोचे कि अचानक से वो बद है, वो बुरा था, बुरा है, और बुरा ही रहेगा, आपको उस अपने दिल से निकालना बढ़ेगा राख्यमाद।